Hey everyone, welcome back to study point. तो दोस्तों, आप सभी लोगों को सबसे पहले नववर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएँ हैं। और आज के न्यूज़पेपर में एक कटिंग यहाँ पर आई है, उत्तराखंड में समूह की भर्ती परीक्षा के लिए अब संयुक्त पात्रता परीक्षा होगी। तो दोस्तों, इसमें पहले भी कहा जा रहा था कि इसमें Pre और Mains परीक्षाएँ होंगी, लेकिन आयोग पर अधिक दबाव होने के कारण, जैसे कि अगर Pre और Mains होते हैं तो उसमें ज़्यादा लोगों को लेना पड़ेगा, इसीलिए जो भी समान स्तर की परीक्षाएँ हैं तो उनमें पहले एक परीक्षा होगी, उसके बाद जो भी वहाँ पर क्वालिफाई करेंगे, जितना भी उन्होंने क्वालिफाइंग मार्क्स रखे होंगे 50% या 45%, तो उसके बाद वही लोग अगली परीक्षाएँ दे पाएंगे। तो इसमें देखते हैं क्या-क्या लिखा गया है। इसमें लिखा गया है कि समूह ग की भर्ती परीक्षा के लिए उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग अब संयुक्त पात्रता परीक्षा आयोजित करेगा। टेक्निकल और नॉन टेक्निकल पदों के लिए अलग-अलग आयोजित होने वाली इन परीक्षाओं में पास होने के बाद ही आवेदक मुख्य परीक्षा में शामिल हो पाएंगे। जुलाई में स्नातक स्तरीय भर्ती घपला सामने आने के बाद से आयोग में भर्ती प्रक्रिया रुकी हुई है। अब पिछले विवादों को पीछे छोड़ते हुए आयोग साल 2023 में नई भर्ती की तैयारी कर रहा है। आयोग पहले ही शासन के पास भर्ती परीक्षा दो चरणों में कराने का प्रस्ताव भेज चुका है। पहले समान योग्यता वाले पदों के लिए Pre और Mains परीक्षा कराने की तैयारी थी, लेकिन इसमें आयोग को ज़्यादा परीक्षाएं करानी पड़ रही थी, जिस पर कई खर्चा खर्चा भी कई गुना ज़्यादा था। और इसके बजाय अब आयोग टेक्निकल और नॉन टेक्निकल पदों के लिए अलग-अलग संयुक्त पात्रता परीक्षा आयोजित कराएगा। इसमें मुख्य परीक्षा पर फोकस रहेगा। आयोग की उम्मीद है कि संयुक्त पात्रता परीक्षा से मुख्य परीक्षा पर दबाव काफ़ी कम हो जाएगा। इस तरह कम अभ्यर्थी वाली मुख्य परीक्षा की निगरानी ज़्यादा बेहतर हो सकेगी और साथ ही पेपर खरीद की संभावनाएं भी काफ़ी कम हो जाएंगी। आयोग के अध्यक्ष जे एस मार्तोलिया ने बताया कि आयोग जनवरी में अपना भर्ती कैलेंडर जारी कर देगा। तब तक परीक्षा प्रणाली संबंधित बदलाव भी आधिकारिक रूप से लागू हो जाएंगे। इसके बाद भविष्य में परीक्षाएं इसी प्रणाली से आयोजित होगी। तो दोस्तों, जनवरी में आपका एग्ज़ाम कैलेंडर आ जाएगा। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जो अभी री एग्ज़ाम होंगे, जैसे वीडियो वीपीडीओ हो गया और फॉरेस्टर हो गया या सचिवालय रक्षक हो गया, इनके लिए ये एलिजिबिलिटी नहीं रहेगी। इनके लिए मतलब इनके लिए ये संयुक्त पात्रता परीक्षा नहीं होगी। इनमें डायरेक्ट एक ही एग्ज़ाम होगा। जिन भी लोगों ने पेपर दिया होगा उनका एडमिट कार्ड आ जाएगा, ना तो कोई फॉर्म भरने की ज़रूरत है, सीधे एडमिट कार्ड आएगा और आप लोग एग्ज़ाम देने जाएंगे। ठीक है, एक चीज़ ये है। इसमें दूसरी ये बात है कि जो भी फॉरेस्टर में जिन लोगों ने पहले फिजिकल एग्ज़ाम दिया हुआ है वन दरोगा में, तो यदि वो लोग दोबारा परीक्षा को उत्तीर्ण करते हैं तो उनको फिर से वहाँ पर फिजिकल देने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो ये थी आपके लिए आज की खबर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। See you soon, good luck, bye bye.